हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? Welcome back to Knowledge Ki Pathshala, जिसमें हम आपकी परीक्षा में आने वाले टॉप 30 प्रश्न को लेकर आते हैं जो सभी तरह के प्रतियोगी परीक्षाओं SSC, IBPS clerk, IBPS PO, RBI, TET इत्यादि के लिए उपयोगी है। यहाँ सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को लिस्टेड किया गया है जो सभी तरह के प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। आपका प्रश्न है, निम्न में कौन ऑक्सीकरण नहीं है? ए अवक्षेपण, बी भोजन का पचना, सी श्वसन, डी दहन। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए अवक्षेपण। आपका अगला प्रश्न है, नमक के घोल में सिल्वर नाइट्रेट का घोल डालने पर दही जैसे पदार्थ उत्पन्न होता है, ये कौन सी अभिक्रिया है? ए विस्थापन, बी उदासीनीकरण, सी संयोजन, डी अवक्षेपण। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी उदासीनीकरण। आपका अगला प्रश्न है, संक्षारण किस प्रकार की अभिक्रिया है? ए अपचयन अभिक्रिया, बी अवक्षेपण अभिक्रिया, सी उपचयन अभिक्रिया, डी संयोजन अभिक्रिया। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी उपचयन अभिक्रिया। आपका अगला प्रश्न है, किसी रासायनिक अभिक्रिया में ऑक्सीजन के अनुपात का बढ़ना क्या कहलाता है? ए अपचयन अभिक्रिया, बी उपचयन अभिक्रिया, सी ऊष्माशोषी अभिक्रिया, डी विस्थापन अभिक्रिया। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी उपचयन अभिक्रिया। आपका अगला प्रश्न है, निम्न में कौन सी अभिक्रियाओं के युग्म हमेशा साथ साथ होते हैं? ए संयोजन और विघटन, बी अवक्षेपण और विस्थापन, सी उदासीनीकरण और विस्थापन, डी ऑक्सीकरण और अवकरण। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी उदासीनीकरण और विस्थापन। आपका अगला प्रश्न है, सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अभिक्रिया से सोडियम क्लोराइड और जल बनाते हैं, ये कौन सी अभिक्रिया है? ए उदासीनीकरण, बी विघटन, सी संयोजन, डी अवक्षेपण। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए उदासीनीकरण। आपका अगला प्रश्न है, किसी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ क्या कहलाते हैं? ए प्रतिफल, बी अवकारक, सी अभिकारक, डी ऑक्सीकारक। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी अभिकारक। आपका अगला प्रश्न है, श्वसन किस प्रकार की अभिक्रिया है? ए ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, बी संयोजन अभिक्रिया, सी उपचयन अपचयन अभिक्रिया, डी द्व्यपघटन अभिक्रिया। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। आपका अगला प्रश्न है, प्रबल अम्ल और दुर्बल क्षारक से बने लवण का फमान क्या है?
ए सेवन से अधिक, बी सेवन से कम, सी टेन और चौदह के बीच, डी फोर्टीन से कम। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी सेवन से कम। आपका अगला प्रश्न है, क्षारक को जल में घोलने पर क्या मुक्त होते हैं? A O H ion, B H जोड़ आयन, सी दोनों आयन, डी कोई आयन नहीं। इसका सही उत्तर है option A O H ion. आपका अगला प्रश्न है, दही में किस प्रकार का अम्ल पाया जाता है? ए लैक्टिक अम्ल, बी साइट्रिक अम्ल, सी ऑक्जेलिक अम्ल, डी अन्य। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए लैक्टिक अम्ल। आपका अगला प्रश्न है, किसी अम्ल में मुख्य आठ रूप से एक परमाणु अवश्य मौजूद रहता है जो धातु से अभिक्रिया कर एक गैस उत्पन्न करता है। A hydrogen, B oxygen, C nitrogen, D ammonia. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए हाइड्रोजन। आपका अगला प्रश्न है, वे पदार्थ जिनके स्वाद खट्टा होते हैं और जो नीले लिटमस के घोल को लाल बनाता है, कहा जाता है। ए अम्ल, बी लवण, सी भस्म, डी क्षारक। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए अम्ल। आपका अगला प्रश्न है, जल में घुलनशील भस्म क्या कहलाते हैं? ए क्षारक, बी क्षार, सी संक्षारण, डी क्षरण। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी क्षार। आपका अगला प्रश्न है, निम्न में कौन प्रबल अम्लीय है? ए पी एच सात, बी पी एच चौदह, सी पी एच शून्य, डी पी एच तीन। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी पी एच शून्य। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो भी है। लिटमस रंजक बैंगनी रंग का होता है जो निकला जाता है। ए लाल, बी लाइकन, सी पत्ता गोभी हल्दी, डी पेटुनिया फूल। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी लाइकन। आपका अगला प्रश्न है, शुष्क बुझा हुआ चूना पर क्लोरीन गैस की क्रिया से कौन सा पदार्थ बनता है? ए कैल्शियम क्लोराइड, बी विरंजक चूर्ण, सी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, डी जल। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी विरंजक चूर्ण। आपका अगला प्रश्न है, हल्दी, लिटमस पत्र आदि किस प्रकार का सूचक है? ए संश्लेषित, बी प्राकृतिक, सी प्राकृतिक एवं संश्लेषित, डी अन्य। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी प्राकृतिक। आपका अगला प्रश्न है, अपच का उपचार करने के लिए निम्न में से कौन औषधि का उपयोग होता है? A antacid, B antibiotic, C analgesic, D antiseptic. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए एंटासिड। आपका अगला प्रश्न है, निम्न में कौन ऑक्सीकरण नहीं है? ए दहन, बी अवक्षेपण, सी भोजन का पचना, डी श्वसन। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी अवक्षेपण।
आपका अगला प्रश्न है, प्राकृतिक गैस का दहन किस प्रकार का रासायनिक अभिक्रिया है? ए संयोजन अभिक्रिया, बी अपघटन अभिक्रिया, सी उष्माक्षेपी अभिक्रिया, डी विघटन अभिक्रिया। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी उष्माक्षेपी अभिक्रिया। आपका अगला प्रश्न है, कॉपर चूर्ण को वायु में गर्म करने पर उसकी सतह पर कॉपर ऑक्साइड की एक परत जम जाती है। इस परत का रंग कैसा है? ए काली, बी श्वेत, सी पीला, डी भूरा। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए काली। आपका अगला प्रश्न है, शाक सब्जियों का विघटित होकर कंपोस्ट बनना किस अभिक्रिया का उदाहरण है? ए उष्माक्षोषी, बी उष्माक्षेपी, सी प्रतिस्थापन, डी उभयगामी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी उष्माक्षेपी। आपका अगला प्रश्न है, सोडियम हाइड्रोक्साइड का पीएच मान लगभग है। ए इलेवन है, बी ट्वेल्व है, सी थर्टीन है, डी फोर्टीन है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी चौदह है। आपका अगला प्रश्न है, किसी उदासीन विलयन का पीएच मान है। ए सेवन है, बी टू है, सी नाइन है, डी इलेवन है। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए सेवन है। आपका अगला प्रश्न है, दांत का मसूरा किस पदार्थ का बना है जो काफी कठोर है? A copper chloride, B calcium phosphate, C calcium carbide, D calcium carbonate. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी कैल्शियम फॉस्फेट। आपका अगला प्रश्न है, इमली में कौन सा अम्ल है? ए मेथेनॉइक अम्ल, बी टार्टरिक अम्ल, सी लैक्टिक अम्ल, डी ऑक्जेलिक अम्ल। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी टार्टरिक अम्ल। आपका अगला प्रश्न है, उपचयन अपचयन अभिक्रिया को क्या कहते हैं? ए उष्माशोषी अभिक्रिया, बी रेडॉक्स अभिक्रिया, सी अवक्षेपण अभिक्रिया, डी उष्माक्षेपी अभिक्रिया। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी रेडॉक्स अभिक्रिया। आपका अगला प्रश्न है, दानेदार जस्ता पर तनु सल्फ्यूरिक अम्ल डालने पर कौन सा गैस उत्सर्जित होता है? A hydrogen gas, B sulphur dioxide, C oxygen gas, D कोई गैस नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए हाइड्रोजन गैस। आपका अगला प्रश्न है, सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में पौधे CO2 और जल से अपना भोजन ग्लूकोज तैयार करते हैं। ये कौन सी अभिक्रिया है? ए विस्थापन, बी विघटन, सी प्रकाश रासायनिक, डी अवक्षेपण। फ्रेंड्स, इस प्रश्न का सही जवाब आप कमेंट करके बताएं और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हम आपके लिए कम समय में अधिक प्रश्न लेकर आते रहेंगे। Thank you for watching.